नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों बात करेंगे एक नहीं दो नहीं तीन क्लैरिफाइंग थिंग आई है और विद डेटा आया है, तो आपको बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस भी आएगा और इससे आगे का व्यू भी आपका बहुत क्लियर हो जाएगा। वीडियो अगर अच्छे लगते हैं, इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगती तो लाइक करना मत भूलिएगा। और कल भी देखने को मिलेगा आपको ऐसा ही price action with learning concept, जिसमें देखिएगा अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। बस इसके लिए आपको क्या करना है, हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो सबसे बड़ी बात और सबसे देखिएगा इंपॉर्टेंट टास्क क्या है कि पहले तो एक डेटा आ चुका है, वो दो चीज़ों को कोरिलेट करता है। अब ये डेटा क्या बताता है मैं आपको बता देता हूं। और कल तो एक बहुत ही बड़ा डेटा आने वाला है, वो तो आपको पता ही होगा, जीडीपी का डेटा, यूएस जीडीपी का डेटा। और कल आने के बाद आपको एक चीज याद रखनी है कि परसों एक्सपायरी है, तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कल का दिन और कल की इंफॉर्मेशन। तो जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आपको प्रोवाइड की जाती है, but at the end of the day रात को एक बजे बारह बजे कोई भी सिनेरियो अगर चेंज होता है तो उसका वीडियो नहीं बनता है, उसको टेलीग्राम पे अपडेट किया जाता है। तो इसलिए भी आप हमारा TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहला इंडिकेशन देखिएगा आ चुका है कि यूनाइटेड स्टेट का CB confuse, sorry CB consumer confidence का डेटा आ चुका है, जो फोरकास्ट था 100.4 का, और देखिएगा एक्चुअल आया है 90.98.7। अब ये इंडिकेट क्या करता है, इसके दो सिनेरियो हैं, मैं आपको एक एक करके समझाता हूं। तो सबसे पहले तो डेटा देखिएगा आज आया है, मार्केट बंद होने के बाद आया है, तो इसका इंपैक्ट आपको कल देखने को मिलेगा, ये कंफर्मेशन है। और ये क्या बताता है ये आपको पता होना चाहिए। तो बेसिकली देखिएगा, अगर आप देखेंगे conference board consumer confidence measure the level of confidence consumer have in the economy, यानी कि कितना ज्यादा सपोर्ट कर रहा है कंज्यूमर अपनी इकॉनमी को, ये इंडिकेट करता है। When the consumer are optimistic, यानी कि जब गौर, जब सब कुछ सही चल रहा होता है, लाइक आपकी अर्निंग भी देखिएगा अच्छी हो रही है, इकॉनमी भी ग्रो कर रही है, गवर्नमेंट के जो मेजर्स हैं वो भी आपके बिजनेस ग्रोथ के लिए हैं, तो जो कंज्यूमर होता है वो इकॉनमी को लेके ऑप्टिमिस्टिक होता है। और ऑप्टिमिस्टिक होगा तो वो क्या करेगा, स्पेंड मोर करेगा, यानी कि क्या करेगा, ज्यादा खर्चा करेगा। आप समझिएगा, वो क्या करेगा, ज्यादा खर्चा करेगा। बट अगर यहां पर क्या हो जाए, यही चीज, यानी कि जो सी एम देखिएगा जो डेटा है कंज्यूमर मेजर इंडेक्स का, तो वो आप समझ सकते हैं अगर ये देखिएगा डाउन हो रहा है, इसका मतलब ऑप्टिमिज्म जो है वो पेसिमिज्म में कन्वर्ट हो रही है, इसका मतलब निराशावादी सोच है और कंज्यूमर ज्यादा स्पेंड करने की सोच नहीं रहा है। A reading that is stronger than forecast is generally supportive bullish, यानी कि अगर जो आपने सोचा था उससे अच्छा डेटा आता है तो ये माना जाता है बुलिश मोमेंटम। और जब देखिएगा आपने जो सोचा है उससे वीकर डेटा आता है तो उसे माना जाता है बेयरिश सेंटीमेंट। तो अभी आया क्या है मैं आपको बता देता हूं कि हमने सोचा क्या था 100 और आया है 98, तो सेंटीमेंट क्या है, बियरिश है। क्या है, बियरिश। जो डेटा है इसका मतलब इकोनॉमी में स्लो डाउन देखने को मिल सकता है अमेरिका की। तो आप समझ सकते हैं कि स्लो डाउन रिसेशन ये इंडिकेशन है कि आपका जो कैपिटल मार्केट है इससे इंपैक्ट होगा। अब ये कितना था, कितने तक गया है, ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो मैं एक एक करके डेटा दिखाता हूं कि देखिएगा मई में ये 106 के आसपास का था, तो आप देखेंगे यहाँ पे, और उसके बाद अप्रैल में ये 107 था, मार्च में 107 था, फरवरी में 110 था। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे 98 हुआ है, इसका मतलब लोगों ने खर्चा कम कर दिया है। इसके दो पॉइंट ऑफ व्यू मिलते हैं। एक तो देखिएगा मंदी का थोड़ा सा माहौल बनेगा, लोगों के पास पैसा ज़्यादा है नहीं तो वो इन्वेस्ट भी कम करेंगे। वो जो कि आप, आपको भी पता है कि आप इमरजेंसी के लिए अपने देखिएगा कंजर्वेटिव सोच के लिए आगे के लिए देखिएगा पैसा बचा के रखते हैं। तो फर्स्ट थिंग। सेकंड पॉजिटिव चीज़ क्या है कि ये खराब आया है तो मतलब जो रेट हाइक है उसमें देखिएगा क्या कोई रिलैक्सेशन देखने को मिल सकता है। उससे उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखेंगे, फेड के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये ठीक चीज़ है कि वहां पे अगर आप देखेंगे कि कंज्यूमर ने अगर स्पेंडिंग करना कम कर दिया है तो हम जिस टारगेट से आगे बढ़ रहे हैं वो चीज़ सही है। लेकिन ये कहाँ पे रुकती है, ये कहीं इकॉनमी को रिसेशन में तो नहीं ले आएगी, तो ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर बात करेंगे चाइना की, तो चाइना ने क्या कहा है, ये चीज़ बहुत ही पॉजिटिव है बाजार के लिए और एशियन मार्केट के लिए। तो चाइना ने कहा है कि हम अपनी 2022 की जीडीपी रेट को अचीव करने के लिए किसी भी तरीके का रिस्क लेने के लिए तैयार हैं। तो आप समझ सकते हो इनको कितना बड़ा अचीवमेंट करना होगा, इनको करना है 5.5% का अचीवमेंट। तो आपको पता है कि अगर ये इसको अचीव करने के लिए कोई भी रिस्क लेने के लिए तैयार हो जाएंगे तो इसका मतलब मेटल के लिए पॉजिटिव अपडेट है, सीमेंट के लिए पॉजिटिव अपडेट है, और अगर आप देखेंगे मेटल हो गया, सीमेंट हो गया, ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू हो गया, कंस्ट्रक्शन हो गया, पेंट्स हो गए, इन सब के लिए देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट यूज है। लेकिन आपको पता है कि यहां पर इन्फ्लेशन का भी खतरा बढ़ेगा, क्योंकि चाइना में कंस्ट्रक्शन पे सबसे ज्यादा फोकस है और सबसे बड़ा पार्टिसिपेशन भी देखिएगा चाइना की जीडीपी में कंस्ट्रक्शन का होता है। तो अगर ये देखिएगा चीजों को जाते हैं बियॉन्ड द लेवल लेके और जीडीपी को टारगेट को अचीव करने की कोशिश करते हैं, तो वो कंस्ट्रक्शन के लिए, मेटल के लिए और ओवरऑल ग्रोथ के लिए, इंटरनेशनल जीडीपी के लिए वो बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो ये चीज़ पॉजिटिव है और इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए इन्होंने बताया भी है कि हम बहुत अच्छे अच्छे मेजर्स ले रहे हैं ताकि देखिएगा अनएम्प्लॉयमेंट कम हो, इन्फ्लेशन पे भी थोड़ा सा देखिएगा रोक लगे और लोग स्पेंड ज़्यादा करें, क्योंकि आपको पता है कि पूरी तरीके से इनको अभी अपनी इकॉनमी को सुधारना है जीरो कोविड स्ट्रैटेजी के बाद। और इन्होंने कहा है कि पूरी तरीके से फुल कॉन्फिडेंस है कि हम अपनी जीडीपी को अच्छी तरीके से क्या करेंगे, रिवाइव और ओवरकम करा ले जाएंगे। और इसके लिए गवर्नमेंट पूरी तरीके से देखिएगा प्रयास कर रही है और फंडिंग भी डाली जा सकती है जिससे इकॉनमी जल्द से जल्द चाइना की ग्रोथ पे ट्रैक पे आ जाए। तो ये मार्केट के लिए अच्छी अपडेट है। फिर अगर आप बात करेंगे तो यहाँ पे अभी स्टेटमेंट आ रहा है फेड के प्रेसिडेंट का, जॉन विलियम्स का। तो उन्होंने क्या कहा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने दो पॉइंट ऑफ व्यू में एक डिप्लोमेटिक बात कही है जिसको आपको समझना है। एक तो इन्होंने ये कहा है कि आ, हम रिसेशन नहीं आएगा, मतलब यूएस में रिसेशन नहीं आ सकता, लेकिन हम अपने ट्रैक पे देखिएगा बिल्कुल भी यहां पर पीछे नहीं हटेंगे। उन्होंने कहा recession is not his base case, यानी कि रिसेशन को लेकर वो चिंता कर ही नहीं रहे, रिसेशन लाइक आएगा ही नहीं आएगा, उनको ये पता है, लाइकली हम अवॉइड कर देंगे, लेकिन ये मल्टीपल हाई इंटरेस्ट रेट करेंगे ये कंफर्म है। अगर आप देखेंगे ये पूरी तरीके से कंफर्म है कि अब ये मल्टीपल हाइक रेट करेंगे, यहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं है। लेकिन ये कहना है कि आपको अमेरिका की स्ट्रॉन्ग इकॉनमी में रिसेशन आने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। तो अगर आप देखेंगे इन्होंने क्या कहा है, I think economy strong, clearly financially condition have tightened and I am expecting growth to slow this year quite bit relatively what we had last year. इन्होंने कहा हमारी ग्रोथ स्लो हो सकती है, खराब हो सकती है, बट रिसेशन में हम नहीं जाएंगे। और इनका अंदाजा है कि जो इकॉनमी है वो एक परसेंट से ग्रो कर सकती है और पिछली बार इसने कहा था 5.7 परसेंट के आसपास इसी पर्टिकुलर टाइम में, और उन्होंने कहा था कि स्लो डाउन हो सकता है, सब चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, लेकिन हमारा मेन टारगेट है कि इन्फ्लेशन को कम डाउन लाना है। तो आपको मैं एक बता देता हूँ, ये कह तो ऐसा रहे हैं, लेकिन आपको पता है ऑन द ग्राउंड डेटा पे वर्क होता है बेसिकली। तो आपको पता है यही फेड है जिसने कहा था कि हम अभी पैसा डाल रहे हैं, पैसा डाल रहे हैं, inflation is not our base of case, यानी कि इन्फ्लेशन की हमें कोई भी बात नहीं। मैं तब की बात बता रहा हूँ जब इन्होंने कहा था दो परसेंट का इन्फ्लेशन था, तभी इन्होंने चीज़ों को प्रिडिक्ट करना शुरू कर दिया होता तो आज ये चीज़ें देखने को ना मिल रही होती। फिर क्या हुआ, चार परसेंट हुआ तो ये थोड़ा कॉशियस हुए, फिर छः परसेंट पर परसेंट पे ये थोड़ा बिल्कुल एग्रेसिव हो गए, और अब आपने देखा ऑल टाइम हाई बना रहा है इन्फ्लेशन। तो आप समझ सकते हो ना कि बेसिकली हम क्या कह रहे हैं और ऑन द ग्राउंड क्या चीज, उसमें काफी डिफरेंस होता है। तो आपको भी पता है कि अगर ये मल्टीपल रेट हाइक करेंगे तो कहीं ना कहीं से रिसेशन का खतरा आएगा ही क्या आएगा, क्योंकि आप PREDICTION भी क्या कर रहे हो, एक परसेंट जीडीपी ग्रोथ रेट, तो हो सकता है ये अचीव ना हो पाए, कोई अनसर्टेनिटी आ जाए, तो ये आपकी जो जीडीपी है वो लगातार दो तीन क्वार्टर में माइनस में जा सकती है और फिर रिसेशन का खतरा देखने को मिल सकता है। तो इन सब चीजों का इंपैक्ट कल मल्टीपल आपको देखने को मिलेगा। कल वोलेटिलिटी भी ज्यादा रहेगी और कल पोजीशन ना बनाइएगा, क्योंकि फ्राइडे को, सॉरी थर्सडे को एक्सपायरी को बहुत सारी चीजें चेंज हो सकती हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.